Hey guys welcome to Devbhoomi Career Point. तो कैसे हैं आप लोग? गुड इवनिंग। देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। कल ये नोटिफिकेशन आ गया था आपका, ठीक है? तो ये नई विज्ञप्ति निकाली यूके ट्रिपल एस सी ने। मैं चाहता कल ही इस पर वीडियो दे सकता था, लेकिन अभी वीडियो देना थोड़ा आवश्यक हो गया जब मैंने गहनता से इसको देखा। तो मेरे को लगता है इसमें कि यूके ट्रिपल एस सी का काम तो सिर्फ विज्ञापन तैयार करके पब्लिश करवाना है, और यूके ट्रिपल एस सी का काम है एग्ज़ाम करवा के एक वहाँ पे जो भी कुशल कैंडिडेट है उसको सेलेक्ट करना संबंधित पोस्ट के लिए। लेकिन जो हमारा कार्मिक विभाग है या जो हमारी गवर्नमेंट है वो चाहती ही नहीं कि नए लोग फ्रेशर, जो फ्रेशर हैं वो कर्मशाला अनुदेशक वगैरह बने, क्योंकि इसमें टर्म एंड कंडीशन ही ऐसी हैं कुछ जो कहीं ना कहीं जो नॉर्मल बच्चा है जिसने आईटीआई किया है, साथ ही जिसने पॉलिटेक्निक भी किया वो भी इसमें एलिजिबल नहीं हो पा रहा। तो ये कुछ ऐसे नियम है जिनको बदलने की आवश्यकता भी है गवर्नमेंट को, ठीक है। तो कल का नोटिफिकेशन था ये, इसमें हमने देखा जो सबसे बड़ी वैकेंसी थी इसमें हमारी 109 पदों की है, जो कि हमारी अनुदेशक, ठीक है, जो कर्मशाला अनुदेशक होता है, लाइक जो आईटीआई के टीचर होते हैं ट्रेड वाइज, सिंपल लैंग्वेज में बोलें। और इसके अलावा भी जनजाति कल्याण में भी हमारे अनुदेशक आए हैं, विद्युत मतलब इलेक्ट्रीशियन के, इलेक्ट्रॉनिक्स के और अदर पोस्टों के, डीजल मैकेनिक वगैरह इसमें, ठीक है। साथ ही हमारे उत्तराखंड प्रशासनिक अकादमी में भी लाइनमैन और लघु सिंचाई विभाग में बोरिंग टेक्नीशियन, टेक्नीशियन को तो चलिए छोड़िए, इसमें तो स्पेशल क्वालिफिकेशन कुछ नहीं है। और हमारा टेक्निकल असिस्टेंट के भी तीन पोस्ट है, टोटल एक सौ सत्तावन पोस्ट आए थे। बहुत अच्छा, बहुत टाइम बाद ये भर्ती आई, लगभग मेरे को याद है ये लास्ट टाइम पे भर्ती आई थी 2013 आई थिंक या 14 के टाइम पर, ठीक है, या 12-13 के टाइम पर ये भर्ती आई थी। नौ साल बाद आप भर्ती निकाले, एक सौ सत्तावन पोस्ट, ठीक है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है गवर्नमेंट की देखा जाए। आ, लेकिन थोड़ा यहाँ पे फोकस करने वाली बात यह है, गवर्नमेंट नहीं चाह रही है कि कोई भी फ्रेशर इसमें जॉब करे। गवर्नमेंट की टर्म एंड कंडीशन से साफ पता चल रहा है कि इसमें कोई भी फ्रेशर यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाएगा, और जो पहले से ही काम कर रहे हैं as a contract, as a वहाँ पे बोल सकते हैं हमारा संविदा में, उन लोगों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो जाएगी, यानी कि वो लोग बने रहेंगे। यही मकसद है इस भर्ती का। जैसे आप एग्जाम्पल समझ लीजिए, जैसे अनुदेशक विद्युत, देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्टर हमारा इलेक्ट्रिकल, चार पोस्ट है, ठीक हो गया, लेवल छः की पोस्ट है भाई, कौन नहीं चाहेगा, अच्छी पोस्ट होती है ये, बहुत लिमिटेड वर्क बर्डन होता है और बहुत अच्छी जॉब है, कंफर्ट जॉब होती है। अब यहाँ पर देखते हैं क्वालिफिकेशन में इंटरमीडिएट होना चाहिए, लेकिन हाई स्कूल साइंस से होना चाहिए, मैथ और गणित साइंस से, ठीक है, मैथ गणित और विज्ञान से। दूसरा देखिए इसमें क्या होना चाहिए, न्यूनतम साठ प्रतिशत के साथ या तो एनसीवीटी होना चाहिए, या आपका एससीवीटी तो दिया ही नहीं है इसमें, ठीक है, एससीवीटी तो है ही नहीं राज्य स्तर का जो आईटीआई है, केवल एनसीवीटी है शायद, एनसीवीटी से आईटीआई होना चाहिए।
उसके बाद आपका देखिए आईटीआई करने के बाद एक वर्ष का प्रमाण पत्र भी होता है जो आप बाहर से ही कर सकते हैं। उत्तराखंड में शायद ही कोई ऐसे आईटीआई या कोई ऐसा इंस्टीट्यूट है जो आपको सीटीआई करवाता है। कोई है तो मेरे को भी कमेंट करके बताओ ताकि मैं इन्फॉर्मेशन शेयर करूँ। इसके लिए शायद आपको उत्तर प्रदेश के ही कुछ चुनिंदा जगहों पर जाना पड़ता है है ना। अगर मैं सही हूँ तो देखिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, अपनी राय रखिएगा, अपनी आवाज़ को उठाइए, वीडियो को वायरल कीजिए, तभी तो ये चीज़ें गवर्नमेंट तक पहुँचेंगी, है ना। अब भाई जिसने केवल आईटीआई किया है वो बंदा देखता है इन वैकेंसीज को, ओके। तो ये चीज़ें हैं इसमें, तभी मेरे को वीडियो बनाना आवश्यक है, नहीं तो मैं कल ही नोटिफिकेशन जब आया था तब वीडियो बना सकता था, मैंने नहीं बनाई इसलिए। अब यहाँ पर देखिए, चलो किसी ने सीटीआई भी कर लिया कि, क्योंकि किसी का मकसद ही था कि आईटीआई करके मेरे को टीचर बनना, लेकिन चौथा देखिए यहाँ पे अनुभव भी मांगा जा रहा है। अब भाई हो सकता है बहुत से लोग आईटीआई की जो जॉब है ना वो टेक्निकल जॉब होती है और उसमें सैलरी बहुत कम होती है और बहुत हार्डवर्क होता है, उसको छोड़ के दू-, बंदा दूसरी लाइन में चले जाता है, वो आईटी सेक्टर में चले जाता है या कंप्यूटर की लाइन में चले जाता है या वो सर्विस में चले जाता है या बोल सकते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन में चले जाता है वो प्राइवेट कंपनीज में, लाइक जो सुपरवाइजर वगैरह होते हैं। तो वहाँ पर देखिए आपका वो काम तो उसका काउंटेबल होगा नहीं, पाँच साल से भी कर रहा है क्योंकि उसने तो लाइन चेंज कर दी ना, तो ये कहाँ से लाएगा बंदा। उसी चीज़ पे, उसी ट्रेड में, उसी जगह पे आपको पाँच वर्ष का अनुभव होना चाहिए। अब इसमें कंडीशन क्या रखी है देखिए, राज्य सरकार, सार्वजनिक प्रतिष्ठान और ख्याति प्राप्त निजी विभाग अथवा प्रतिष्ठान का सवेतन हो। ऐसा नहीं कि फर्जीवाड़ा आपने बना दिया, सवेतन मतलब हो सकता है आपसे सैलरी स्लिप भी मांगी जाए कि आपने यहाँ पे काम किया, दिखाओ हमें। ये देखिए, ये कंडीशन से मेरे को थोड़ा यहाँ पे गलत लगा। दूसरा एक और है क्वालिफिकेशन, चलिए ये क्वालिफिकेशन अगर आपके पास नहीं है तो फिर क्वालिफिकेशन बोलता है इसमें इंटरमीडिएट और हाई स्कूल, आपका इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना चाहिए, लेकिन हाई स्कूल क्या होना चाहिए, साइंस और हमारा मैथ से होना चाहिए। हालाँकि इंटरमीडिएट नहीं बोला है साइंस से, इंटरमीडिएट आपका आर्ट्स से भी हो सकता है। दूसरे वाली क्वालिफिकेशन में बोलता है ये, अगर किसी ने देखिए इलेक्ट्रिकल पद के लिए इलेक्ट्रिकल में आपका साठ प्रतिशत के साथ तीन वर्षीय डिप्लोमा किया है, तीन वर्षीय बोल रहा है वो, लेटरल एंट्री के भी यहाँ पे कोई जिक्र नहीं है, तीन वर्षीय कंप्लीट होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, और एक साल का आपका सी टी आई होना चाहिए या टी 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 आई होना चाहिए, ठीक है, टी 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 आई। तो ये देखिए ये कंडीशन इसमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा रखी गई है, क्योंकि अगर देखिए I T I का किसी को टीचर बनना है तो उसके लिए पॉलिटेक्निक की क्वालिफिकेशन मेरे हिसाब से इनफ है। आप क्या बोलते हैं, है नहीं बताइए। एक साल का वर्क एक्सपीरियंस आप रख सकते थे एज अ आपने संविदा टीचर पढ़ाया हो या अन्य चीज़ों पर, तो ये कहीं ना कहीं मेरे को इसमें एक बातें लगी। दूसरा यहाँ पे देखिए अलग अलग पोस्ट थे, अब हम सीधे आ जाते हैं जो I T I में पोस्ट हैं, ठीक है, ये तो अलग अलग डिपार्टमेंट्स में है, इनको छोड़ दो। जो सबसे बड़ी वैकेंसी है इस पूरे विज्ञापन की, उसमें फिर भी थोड़ा रिलैक्सेशन दिया गया है, थोड़ा बहुत रिलैक्सेशन है। देखिए कर्मशाला जो अनुदेशक है, यानी कि जो हमारे I T I के टीचर होते हैं, like trade fitter, plumbing, carpentry, machine shop, welder, welding और सीट मेटल पेंटिंग, लौह कला, फाउंड्री, मोल्डिंग, ठीक है, fitting sheet metal, mechanical auto, यानी कि जिसने मोटर मैकेनिक में I T I किया वो भी इस फॉर्म को भर सकता है, ठीक है, मैकेनिकल ऑटो। तो ये प्राविधिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत है, इतने ट्रेड के टीचरों की वैकेंसी है। इसमें जो देखिए लेवल देखिए सात की पोस्ट है, लेवल बहुत अच्छी सैलरी है, हैंडसम सैलरी है, और बोल चुका हूँ मैं पहले, बहुत ही कंफर्टेबल जॉब होती है।
आप देखिए इसमें क्या बोला जा रहा है कि संबद्ध शाखा में तीन वर्ष का जीएसटीएस का प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास, ठीक है, अथवा हाई स्कूल के साथ आपका संबंध शाखा में जीटीआई या आईटीआई होनी चाहिए या पॉलिटेक्निक। समझ गए, जो भी ट्रेड है उससे संबंधित ट्रेड में आपके पास या तो जीटीआई होनी चाहिए, आईटीआई या पॉलिटेक्निक हाई स्कूल के साथ। और उसके बाद आपका, उसके बाद आपका तीन वर्ष का औद्योगिक अनुभव होना चाहिए। औद्योगिक बोला जा रहा है यहाँ पे, ध्यान से समझिए, यानी कि आपने कहीं ना कहीं कोई काम किया है, आपके अप्रेंटिस भी उसमें काउंट होगी, एक साल की अप्रेंटिस जो है वो भी काउंट होगी। और किसी कंपनी के साथ आप इंटर्नशिप ले रहे हैं, कोई कंपनी चार साल तक भी दिलाती है ना, जैसे मोटर मैकेनिक से आपने क्या अशोका लीलैंड रख लेती है, टाटा मोटर्स रख लेते हैं, तीन चार साल तक वो काम करवाते हैं, तो यहाँ पर आपका I T I plus ऐसा एक्सपीरियंस चलेगा। यही सबसे बड़ा डाउट था, इसके बहुत सवाल आए थे मेरे को, इसलिए वीडियो बनाना जरूरी हो गया। किसी ने फीटर है, इलेक्ट्रीशियन है या आपका मोटर मैकेनिक है, ये आईटीआई करने के बाद आप लोगों ने साठ परसेंट तो होने चाहिए हाँ नंबर। इसके बाद अगर आपने तीन साल किसी भी फैक्ट्री में काम किया है, किसी भी यहाँ पे औद्योगिक शाखा में या छोटी सी फर्म में भी काम किया है जो कि रजिस्टर्ड है, जिनके पास अपना रजिस्ट्रेशन नंबर है, तो वहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस आपका काम हो सकता है, ठीक है। यानी कि अभी 2021 में ये फॉर्म आया है, तो 2018 के बाद जिनकी आईटीआई हुई है वो लोग तो वैसे ही बाहर हो जाएंगे इसमें, क्योंकि तीन साल का एक्सपीरियंस होगा नहीं। तो उससे पहले जिन लोगों ने कर लिया था तो तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास इसमें मांगा गया, ठीक है। हालांकि एक्सपीरियंस का जो नज़रिया है वो अलग-अलग हो सकता है, किसी ने काम किया तो ठीक है, नहीं भी किया है तो अगर आदमी का रहता है, यहाँ पे बहुत जगह मैं देखता हूँ कि एक्सपीरियंस कहीं ना कहीं से होल्ड आउट हो जाता है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये वाली क्वालिफिकेशन तो सही है मेरे हिसाब से, इतनी इसमें कोई गलत वो नहीं है। बाकी अदर जो पोस्ट है उनमें कहीं ना कहीं क्वालिफिकेशन का कुछ गलती रखी गई है, मतलब क्वालिफिकेशन में चेंजेस की आवश्यकता है यार। जब सेम अनुदेशक यहाँ पे जो हमारा कर्मशाला है, जो हमारा आईटीआई के अनुदेशक है, वो उसमें अगर क्वालिफिकेशन सेम है तो फिर ऊपर अलग क्यों करनी, तो ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को सोचना चाहिए इसमें, ठीक है। तो इतने आपके यहाँ पे होने चाहिए भाई, आपका इन चीज़ों में ट्रेड होना चाहिए, ठीक है। मशीनिस्ट, फीटर, मैकेनिक और प्लम्बर, टूल मेकर, ये चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा बोरिंग टेक्नीशियन जो है, बोरिंग टेक्नीशियन का भी देख लेते हैं एक बार कहाँ पे है। बोरिंग टेक्नीशियन भी सही है, ठीक है। ये तेरह पद है इसमें, सहायक बोरिंग टेक्नीशियन, हालांकि ग्रेड पे बहुत कम है, लेवल टू की पोस्ट होती है, ठीक है, अठारह सौ ग्रेड पे, लाइक जो रेलवे ग्रुप डी होता है उसी टाइप का है। तो इसमें आपके तेरह पोस्ट हैं, फिर भी भर सकते हैं। इतनी ट्रेडों से अगर आपने आईटीआई किया तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, ठीक है। हाई स्कूल प्लस या आईटीआई की चाहिए इसमें। बाकी देखिए आपका इसमें क्या हो, एग्जाम कैसे होगा, बहुत लोगों का ये भी सवाल था। जो भी ट्रेड से आप अप्लाई करेंगे आपके संबंधित ट्रेड से ही सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और ये सभी क्वेश्चन कैसे होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप मल्टीपल चॉइस, ठीक है। तो आपने जो आईटीआई में पढ़ी थी ना किताबें अपनी ट्रेड की, वही पढ़नी है आपने, वहीं से क्वेश्चन बन के आएंगे सौ क्वेश्चन।
बाकी चीज़ें सेम है, ग्रुप सी के जो फॉर्म आते हैं, एज की जो काउंटिंग होगी भाई 21 जुलाई 2021 है, ठीक है, 21 जुलाई 2021 यानी कि काउंट यहाँ पे होगी आपकी एज। और ध्यान रखेंगे ऊपरी आयु सीमा में आपकी एक वर्ष की छूट मिले, यानी कि न्यूनतम उम्र भाई 21 साल है, यानी कि 1 जुलाई 2021 को आपको 21 साल होनी चाहिए न्यूनतम, और मैक्सिमम 43 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक साल बढ़ाया गया है गवर्नमेंट से, ठीक है। जबकि लाइनमैन और सहायक बोरिंग टेक्नीशियन ऐसी पोस्ट है जिसमें न्यूनतम एज 18 मांगी गई है, केवल दो पदों के लिए न्यूनतम 18, बाकी सभी पदों के लिए 21 है, इस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी भाई इसमें शुल्क वगैरह नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसमें साफ बोला गया है शुल्क का जो हमारा अभी गवर्नमेंट का जियो आया था ना, उसमें ये बोला गया है कि शुल्क माफ़ हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। तो ऑनलाइन आवेदन करना है triple S C dot U K dot G O V dot in पर जाके शुल्क का नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। कार्मिक और सतर्कता विभाग के द्वारा इतने इतने शासनादेश के अनुसार 3 अक्टूबर के बाद के जो फॉर्म आएंगे मार्च 2022 तक, उनमें कोई भी शुल्क नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए भर लीजिएगा जो भी लोग भरना चाहते हैं। एग्ज़ाम देने से आ, क्या एग्ज़ाम देने में क्या जाता है, अपने जनपद में सेंटर भरिए, भर दीजिए इस एग्ज़ाम को। और ये एग्ज़ाम आपका ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है, ठीक है, ये बोला गया आयोग के द्वारा। आवेदन कम ही होंगे क्योंकि आईटीआई वाले हमारे गिने चुने ही हैं भाई लोग। तो अगर आईटीआई के बंदों की बात की जाए तो एग्ज़ाम में कम लोग होंगे तो ऑनलाइन होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो अपना सिलेबस पढ़ना है आपने, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है उसको भर ले। बहुत अच्छी पोस्ट है ये, बहुत कंफर्टेबल पोस्ट है, बहुत बोल सकता हूँ कि मैं आप बहुत रिलैक्स वाली अगर जॉब चाहते हैं कोई तो इससे बेहतरीन मौका और कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो मिलेंगे जल्दी दोस्तों अपने लेक्चर्स में, तब तक आप लोग अच्छे से अपनी स्टडी करें, अपना ध्यान रखें, जीवन में एक पेड़ ज़रूर लगाएं, ठीक है, क्योंकि एक पेड़ कहीं ना कहीं क्या होगा, ये सूचक होगा कि आप लोगों के अंदर डेडिकेशन है अपने करियर को लेकर और अपने पर्यावरण को लेकर। Thank you for watching. जय हिंद, जय उत्तराखंड।